कोरोना महामारी के चलते समाज में जागरूप तफ़लाने के लिए सरकार और प्रशासन द्वारा काम किया जा रहा है वहीं समाजिक संस्थाएं भी सोर कदम आगे बढ़ा रही है मुरादबाद के विश अब्रहमण परिशत द्वारा मुरादबाद के सिविल लाइन इस्थित पिली कोठी चुराएं पर सभी सदस्थों ने पहुंच कर रहागीरों को सैनिटाइज किया और साथ ये मांक्स वित्रिद भी किया गया परिशत का ये कहना है कि जब से लॉक्डाउन शेहर में लगा है तब से हम जन सेवा में लगे सभी लोगों की मदद करने के साथ साथ महानगरवासियों को जो जरुवत मन हैं उनको फाइदा पचाने के नहीं काम कर रहे हैं हमारा उदेश ये है कि इस मुश्किल घड़ी में सरकार और प्रशासिन की मदद की जाए सदस्य द्वारा इसमें सहयोग किया जा रहा है और सभी लोग बाखुवी तरीके से सहयोग देने के साथ जनता की सेवा में लगे हुए हैं हमारा उदेश है कि इस समय करोना वाइरस जैसी खतरनाग बिमारी के खात्मे के नहीं जहां सरकार और प्रशासन काम कर रहा है हम विश्पराहमार परिशस से हैं और मैं मंडलाय दक्स आपकाश शर्मा इस परिशस से मुरादाबाद मंडल में कारे कार रहा हूँ और पिछले लोकडाउन से पंदरासो परिवारों को हम लोगों ने अभी खाना वितरन किया है और साथ साथ खाना वितरन के साथ ही जन सेवा में जो भी कार रहा है हमसे हो सका है वो हमने किया है और साथ में सैनेडाइजेशन का काम किया है जिसमें दुकानों को सैनेडाइजेशन करने का हमने कारे किया है और साथ में अभी आज क्या है कि मास्क वित्रण हम लोग पब्लिक टांस्पोर्ट को कर रहे हैं और साथ में जितने भी कारे करता है जो भी मुराद हम मास्क वित्रण और सेनिटाइजेशन कर रहा है जिससे पुब्लिक ट्रांसपोर्ट को सेनिटाइज कर किया जा रहा है जो कि लोगों को लोगों के स्वास्ट को ध्यान में रखके हम इस सारी सीज़े ध्यान कर रहे हैं कि यह साम 6 बजे तक रहेगा आगे साब जिन जिन एरियों में जादा संक्रमन निकल रहा है उन्हों मेरियों में हम कुशिशे करेंगे ज्याद से जादा मास्क वित्रण करें और मोदी जी की नीतियों पर चलते हुए आगे इस बिमारी से देश को बचाए हम संगटित होकर इ करेंगे ज्याद से देश को इस बिमारी से बचाना